वेल हलो मेरा नाम है यूगी और हमारी मुलाकात बार-बार होगी नेट्लिक्स पर एक कोरियन सीरीज आई है स्क्विड गेम के नाम से जो लिटरली वर्ल्ड वाइड धूम मचा रही है और ये सीरीज इंडिया में भी फेमस हो रही है ना सिर्फ इसके कॉंटेंट और स्टोरी के वज़े से बट अफकॉर्स इसके हिंदी डबिंग के वज़े से भी तो आज इस वीडियो में हम देखेंगे स्क्विड गेम के हिंदी डबिंग आर्टिस्ट इस सीरीज में वैसे तो 456 प्लेयर्स है बट कुछ ही में प्लेयर्स है जिन पर जादा फोकस किया गया है जैसे कि ये पहरा दिया था याद है और गिम से पहले हमने यहां से कठे बाहर जाने का वादा किया था किया था कि नहीं अवे साली तेरे पास कुछ भी नहीं था तो मैंने तुझे खिलाया घर दिया सारे ट्रिक सिखाए और मुझे घंचर मार दिया आप लोगों को दुबारा देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही है मुझे बस का किराय देने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया सर च्या मैं सच में आपकी टीम में आ सकता हूँ बखवास करना बंद करो और इसे धंग से पकड़ो मुझे काम पर ध्यान देने दो नहीं तो मैं इसका लिवर और किड्नी बरबाद करके रख दूँगा वैसे न तुम लोगों की किसमत बहुत अच्छी है और इन सूखी हटियों से तो ज़्यादा ही काम कर सकती हूँ और पता है मैं सब कुछ अच्छा ही करती हूँ है ना बढ़ियाबाद मुझे पता है बच्चे मैं बस गिंती कर रहा था मेरे डॉक्टर ने कहा था गिंती करने से याददाश्ट मजबूत होती है आईए देखते है स्क्विड गेम के इंटर्नल मिंबर्स के हिंदी आवाजों के पीछे कौन कौन डबिंग आर्टिस्ट है मैं आप सबका यहां दिल से स्वागत करता हूँ यहां पे मौजूद सभी लोग छे दिन छे अलग-अलग गेम्स में हिस्सा लेगे जो छे के छे गेम्स जीतेगा उसे इनाम में धेर सारा पैसा मिलेगा इस सीरीज में एक पोलिस ओफिसर है जो गेम में घुसकर इन्विस्टिगेशन में लगा रहता है इसके अलावा अगर आपने डबस्टर लोहिच शर्मा का नाम सुना होगा जो अपने यूट्यूब चैनल पर फैन डबिंग किया करते थे आज वो इंडस्ट्री में प्रोफेशनली डबिंग कर रहे है और इस सीरीज में उन्होंने पाच से भी ज़्यादा कैरेक्टर्स को अपनी आवाज दी है और उपर से तेरी आवाज भी बदल गई है मुझे अपना चैरा दिखा एक मिनाट तो आप लोगोंने कहा कि आप जाना चाहते हैं और कातिलोंने कहा कि हाँ हाँ जाए ना क्या दिखत है ऐसा हमारा खेल तो गेम शुरू होने से पहले खत्म हो जाता है इस सीरीज में और भी कई सारे डबिंग आर्टिस्ट है जिनोंने अपना काम बखू भी निभाया है और इन ही लोगों के वज़े से हम सब फॉरेंड कॉंटेंट को अपने लैंग्वेज में एंजॉय करते हैं तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप सबसे कि इन सभी आर्टिस्ट को उनके इंस्टाग्राम अकाउंट पर फॉलो जरू करे और अपना प्यार दिखाए मिलता है अगले वीडियो में बाई